विधायक विक्रमादित्य सिंह को स्वर्गीय वीरभद्र सिंह से राजनीति विरासत में मिली है, लेकिन विधानसभा में पहली पारी में ही कम उम्र में बेबाक तरीके से अपनी बात को रखने में विक्रमादित्य सिंह माहिर नजर आ रहे हैं। इसके लिए अगर विधायक को party लाइन छोड़कर व्यक्तिगत राय भी जाहिर करनी पड़ी तो वे संकोच नहीं करते हैं। हमारे समाज में हर आदमी और हर राजनीतिक नेताओं की राजनीति से हटकर अपनी एक अलग छवि होती है, जिसका हमारे समाज पर चिरकाल तक असर होता है। उस व्यक्ति को हम उसके ओहदे से नहीं बल्कि उसकी साफ छवि, बेबाक अंदाज और साथ ही देश के प्रति किए अच्छे कार्य के तौर पर जानते हैं, चाहे वो किसी भी राजनीतिक party से जुड़ा हुआ क्यों ना हो। ऐसे ही कुछ चर्चित चेहरे हिमाचल प्रदेश में भी हैं जो हिमाचल की राजनीति में राजनीति से हटकर एक अलग छाप छोड़ चुके हैं और छोड़ रहे हैं। इन बेबाक चर्चित चेहरों में विक्रमादित्य सिंह का नाम भी शामिल है। विधायक विक्रमादित्य सिंह ने कई बार कांग्रेस को ही कटघरे में खड़ा कर दिया है। ये उनका साहस ही था कि उन्होंने देश के प्रधानमंत्री के समर्थन में खुलकर अपनी राय रखी। मामला पंजाब से जुड़ा था जब किसानों ने उनका काफिला रोका था। इस दौरान विक्रमादित्य सिंह वरिष्ठ नेताओं और कार्यकर्ताओं की नाराजगी का शिकार भी हुए। विक्रमादित्य सिंह इस बात को भली भांति जानते हैं कि जो व्यक्ति जनता के दिलों और उनकी भावनाओं की कद्र करेगा वो राजनीति में राज करेगा। उनके पिता स्वर्गीय वीरभद्र की बात की जाए तो उन्होंने प्रदेश की राजनीति में लोगों के बीच अपनी एक अलग पहचान बनाई थी। सही को सही और गलत को गलत कहने की वे हिम्मत रखते थे, चाहे वो राम मंदिर की बात हो, धारा 370 की हटने की बात हो या संघ के सपोर्ट की बात हो, उन्होंने हमेशा निजी तौर पर समर्थन किया। विक्रमादित्य सिंह से जुड़ा एक किस्सा भी आपको बताते हैं। किसान नेता राकेश टिकैत हिमाचल पहुंचे थे। सोलन की सब्जी मंडी में आढ़तियों से टिकैत की तू-तू मैं मैं हो गई थी। देश में किसानों के आंदोलन को कांग्रेस से जोड़कर भी देखा जा रहा था, क्योंकि खुलकर कांग्रेस टिकैत का समर्थन कर रही थी। हिमाचल में भी कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष कुलदीप राठौर ने राकेश टिकैत का स्वागत किया, तो वहीं विक्रमादित्य सिंह ने party लाइन को छोड़कर अपनी बात बेबाकी से कह डाली। इसमें विक्रमादित्य ने साफ तौर पर कह दिया था कि हिमाचल के बागवान खुद अपनी आवाज उठाने में सक्षम है। युवा विधायक की बात पर कांग्रेस भी कोई प्रतिक्रिया जाहिर नहीं करती है, क्योंकि party भी ये बात समझ गई है कि वे अपनी बात को बेबाक रखने में माहिर हो गए हैं। खास बात ये रही कि विक्रमादित्य ने अपनी बात बेबाक तरीके से कहकर जनता की खूब प्रशंसा भी बटोरी थी, क्योंकि जनता भी नहीं चाहती थी कि प्रदेश में अराजकता का माहौल पैदा हो।